A very warm welcome to all the student of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है Information and Library Network Centre and Inter University Centre for University Grant Commission, जो कि Gandhinagar से यहाँ पे जारी किया गया है। Employment notification advertisement for the teach, यहाँ पे टेक्निकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी जारी की गई है। तो लाइब्रेरी की भी वैकेंसी यहाँ पे है साथ में, और ये वेरियस वैकेंसी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले यहाँ पे लास्ट डेट ऑफ यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो डेट ऑफ एप्लीकेशन जो भी मतलब न्यूज़पेपर में जो जारी किया गया उससे यहाँ पे ले सकते हैं आप। Last date for filling online application जो है इक्कीस दिन यहाँ पे है from the date of the employment news में जब भी यहाँ पे छपा हुआ है। और हार्ड कॉपी आपको जमा करना है तीस दिन तक, मतलब जिस दिन से एप्लीकेशन न्यूज़पेपर में छपा हुआ है उस दिन से। Detail of technical and administrative post की बात करें तो वेरियस पोस्ट है। सेकेंड नंबर पे देखें SCIENTIST-B लाइब्रेरी साइंस, उसके अलावा यहाँ पे scientist technical officer library science और भी वेरियस हैं, बाकी आप देख सकते हैं। तो इनको थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, the, the candidates who have applied earlier for the post of, जो भी यहाँ पे पोस्ट है उनको दोबारा से अप्लाई नहीं करना है। और किसी को किसी प्रकार का डाउट हो तो इनके कॉलेज, इनका वेबसाइट जो है यहाँ पे विजिट करें। तो कंप्यूटर साइंस, फिर उसके बाद सेकंड है यहाँ पे नेम ऑफ द पोस्ट है SCIENTIST-B लाइब्रेरी साइंस, कैटेगरी है position under unreserved category, age limit thirty five year है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन एम लिव जो है यहाँ पे मांगा गया है, प्लस वन ईयर एक्सपीरियंस हो, होना चाहिए। मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट की बात करें तो library vacancy by which is likely to be continue as as a regular post without advertisement on testimony of the incumbent. Job description आप पढ़ सकते हैं इसको। फिर सेकंड है यहाँ पे SCIENTIFIC TECHNICAL OFFICER one library science की वैकेंसी है। कैटेगरी की बात करें तो पोजीशन अंडर ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पे है। अपर एज लिमिट थर्टी ईयर होना चाहिए। Three year age relaxation will be given to the candidates applying under OBC.
एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे भी M Lib and plus B Lib मांगा गया है। देखिए अगर आपके पास एम लिब है तो एक्सपीरियंस नहीं, बट अगर आपके पास और करके हैं बी लिब के साथ में एट ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट वही सेम है ऊपर वाला, जॉब डिस्क्रिप्शन आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे बाकी जो है कंप्यूटर्स का भी निकला हुआ है, ये भी आप देख लें। पर्सनल सेक्रेटरी का भी निकला हुआ है एंड असिस्टेंट की भी वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। तो ये पूरा डिटेल था इसके रिगार्डिंग। आई होप जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा प्रोवाइड किया गया है वो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से आपको लेना है, ये जो भी डिटेल यहाँ पे मांगा गया है वो फिल करना है और फिर आपको सबमिट करना है। तो ये जो है डल जाएगा ग्रुप में और वहाँ से आप ले सकते हैं, चाहे आप टेलीग्राम चैनल पे हैं या फिर आप यहाँ पे क्या बोलते हैं कि व्हाट्सअप पे हैं। अच्छा, एक बात और कि एप्लीकेशन फ़ीस जो है यहाँ पे पाँच सौ रुपये रह, रहेगा S C S T category के लिए और यहाँ पे एक हज़ार रुपये रहेगा फॉर अदर जो भी आ, मतलब कैटेगरी है उनके लिए। तो ये पूरा डिटेल इसके रिगार्डिंग है। इसके अलावा और आपको कोई डिटेल जानना है तो कॉलेज वेबसाइट पे ज़रूर विजिट करें। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।